जामुलेकुम दोस्तों, आज की सुडियो में हम बात करने वाले हैं हजरत अली ने फर्माया, रोज सुबा दो फरिष्टे घर पर क्यों आते हैं और वो आकर क्या करते हैं? साथी साथ दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसा वाकिया जिस वाकिये में दुलहन का इंतिकाल हो गया यानि अपनी शादी वाले दिन ही दुलहन जो ससुराल में जानी थी वो कबर में पहुच गई इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको बताएंगे उन 15 घरों के बारे में जिन घरों में गरीबी ही गरीबी आती है तंगदस्ती ही तंगदस्ती आती है ये 15 काम जिन घर में भी होते होंगे वहाँ हमेशा परेशानिया ही रहेगी पहरे दोस्तों सब कुछ बताने वाले हैं बस आप इस वीडियों को आखिर तक देखते रहिए वीडियों शुरू करने से पहले आप इस वीडियों को एक लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करके अपने कुछ करीबी लोगों तक जरूर पहुचाएं तो चलिए वीडियों शुरू करते हैं हजरत अली की खिदमत में एक शक्स आकर कहने लगा या अली दिन के आगाज में सबसे पहले क्या होता है तो हजरत अली ने फरमाया एए शक्स दिन का आगाज दो फरिश्टों से होता है एक फरिश्टा घर घर जाकर दुआ करता है और दूसरा फरिश्टा घर घर जाकर इलतजा करता है तो वो शक्स कहने लगा या अली किस बात के लिए फरिश्टा दुआ करता है और किस बात के लिए इलतजा तो हजरत अली ने फरमाया मैंने अल्ला के रसूल सलला लिही वसल्म से सुना कि सुबह से पहले दो फरिश्टे जमीन पर आते हैं और घर घर जाकर देखते हैं जिस घर में कोई ऐसा बंदा होता है जो अल्ला की मखलूप पर खर्च करता है अपने अजीज औ अकारीब पर खर्च करता है अपने घर वालों की जरूरतों को अपना फर्ज समझता है तो एक फरिश्टा अल्ला के दर्बार में दुआ करता है कि ए अल्ला इसके हाथ को कभी तंग मत करना इसकी नेमतों को बढ़ाते रहना ताकि ये ऐसे ही अपने अजीज औ अकारीब और घर वालों पर खर्च कर सके और दूसरा फरिश्टा ढूंडता है कि कही कोई घर ऐसा तो नहीं जिस घर में कोई ऐसा शक्स हो कि वो अपने घर वालों पर अजीज औ अकारीब पर माल खर्च नहीं करता हो वो छुपाकर रखता हो यानि Allá की मखलोब पर खर्च नहीं करता हो याद रखना जब वो किसी ऐसे इसे इनसान को देखता है जो अपने माल को इकठा करके इनसानों से छुपाकर रखता है तो वो दूस्वरा फरिष्टा Allá के दर्बार में फरियाद करता है कि आई एल्लाव इस बंदे से इस दौलत का सक्त हिसाब लेना और इस बंदे को दुन्यावी दौलत से महरूम कर दे क्योंकि ये अपनी दौलत तेरे बंदों पर खर्च नहीं करता अपने गहर वालो और अजीजों अकारीब पर अपने माल को खर्च नहीं करता महरूम रखता है और यू अजीजो अकारीब पर खर्च करने वाला दुनिया में फराबानी और आखिरत में अजीम अजर पाता है और जो दुनिया में अपना माल अपने अजीजो अकारीब पर खर्च नहीं करता तो वो दुनिया में रुस्वाई और आखिरत में सकता आजाब देखता है पैर दोस्तो अब हम आपको वो वाकिया सुनाते है जिस वाकिय में दुलहन का इंतिकाल हो गया यानि अपनी शादी वाले दिन ही दुलहन कबर में पहुच गई दोस्तों ये वाकिया सौधी अरब का है एक लड़की की शादी थी उसकी तयारिया चल रही थी दुलहन को सजाया जा रहा था इतनी देर में मस्जिद में आजान हुई और उसके बाद नमाज के बाद से ही लड़की के मेकप की तयारिया चलने लगी उसको एक अच्छा सा लिबास पहनाया गया और दुलहन का सारा मेकप किया गया इतनी देर में इशा की अजान हो गई जैसे ही उस लड़की के कानों में अजान की आवाज आई तो उसने सोचा की नमाज पढ़ लू और उठी वजू करने के लिए जाने लगी जैसे ही वो वजू करने के लिए चली तो उसकी माने देखा और पूछा बेटी कहा जा रही हो तो दुलहन ने जवाब दिया की अम्मी मैं वजू करने के लिए जा रही हू अजान हो चुकी है नमाज का वक्त हो रहा है लड़की की माने कहा कि कही तुम पागल तो नहीं हो गई हो नीचे सारे महमान बैठे है तुम्हारा इंतजार कर रहे है तुम वजू करोगी तुम्हारा मेकप खराग हो जाएगा तुम फिर अच्छी नहीं दिखोगी सब लोग तुम्हारे बारे में क्या सोचेंगे उस दुलहन ने कहा कि अम्मी लोग क्या कहेंगे मुझे नहीं पता मुझे अपने रब को राजी करना है इतना कहकर लड़की वजू के लिए चली गई उसने वजू किया और नमाज के लिए जाने लगी वजू करने से उसका सारा मेकप उतर चुका था लेकिन लड़की को इस बात की कोई भी फिकर नहीं थी उसे तो डर था अपने रब का लड़की नमाज पढ़ने के लिए खड़ी हो गई और नमाज अदा करने लगी जैसे ही उसने आखरी सजदा किया तो वो उठ ना सकी और सजदे में ही उस लड़की का इन्तकाल हो गया जब काफी देर बाद भी दुलहन नीचे नहीं पहुंची तो माँ को फिकर हुई वो कمرे में गई देखा तो दुलहन सजदे में है काफी देर के बाद भी जब वो सजदे से ना उठी तो मा करीब जाकर उसे हिलाने लगी जैसे ही देखा तो पता चला कि लड़की का इंतिकाल हो गया है तो वो मा फूट फूट कर रोने लगी पैर दोस्तों ये जो प्यारा सा मैसेज है ये उन लड़के और लड़कियों के लिए है जो दुनिया में खूबसूरत बनने के लिए अपने रब को भूल चुके है किसी ने क्या खूब कहा है कि इसलाम की शहजादियों को खूबसूरत बनने के लिए किसी महेंगे क्रीम और पाउडर की जरूरत नहीं पांच वक्त के वजू का पानी ही काफी है, उनकी खूबसूरती के लिए, प्यारे दोस्तो, अब हम आपको बताते है, पंदरा घरों में गरीबी ही गरीबी आती है, तंगदस्ती ही तंगदस्ती आती है, और परेशानिया आती है, दोस्तों अगर आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपकी कमाई तो बहुत है लेकिन फिर भी पैसा रुकता नहीं है पैसे में बरकत नहीं होती आपकी गरीबी दूर नहीं होती अगर आप इन गलतियों में से एक भी गलती करते हो तो उसे फौरण अपने से दूर कर दो इंशालला गरीबी आपके घर से दूर हो जाएगी आसपास भी नहीं भटकेगी घर में गरीबी आने की पंदरा निशानिया नमबर एक लेटते वक्त एक टांग को दूसरी टांग पर रखना नमबर दो तूटे हुए बरतन इस्तेमाल करना नमबर तीन बोटल को पूरा मोह या पानी के मटके को मोह लगा कर पानी पीना नमबर चार पेड के नीचे पेशाब करना नमबर पांच तूटी हुई कंगी से बाल बनाना नमबर छे घर में कूडा करकट जमा करके रखना नमबर साथ दांतों से नाखून को काटना नमबर आठ फजर की नमाज नहीं पढ़ना पैर दोस्तों सबसे ज्यादा गरीबी फजर की नमाज नहीं पढ़ने से आती है अगर आप फजर की नमाज नहीं पढ़ते है तो उस घर में गरीबी का आना तय है नमबर 9 जूटी कसम खाना नमबर 10 उल्टे लेट कर सोना नमबर 11 महमान के आने पर नाराज होना नमबर 12 औरतों का खड़े खड़े बालों को सवारना नमबर 13 गुसल खाने में पेशाब करना नमबर 14 घर में बड़े लोगों को नीचे बैठा कर खुद उपर बैठना और नमबर 15 उल्टे हाथ से खाना पीना करना पैर दोस्तों ये थे वो 15 काम जिनको करने से घर में गरीबी बनी रहती है और उस घर में गरीबी का आना तै होता है तो आप अगर इन चीजों से बच गए तो इन्शाल्ला ताला आपके घर में भी बरकत होगी पैर दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को आप हर बार की तरह अपने दोस्तों में जरूर शेयर करे